क्या आप घर बैठे Bangladesh का वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं? इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पे आना है और यहाँ पे लिखना है Bangladesh visa. फिर यहाँ पे जो official website आएगा यहाँ पे क्लिक करना है। तो इस तरह से आपको नज़र आ जाएगा। तो सबसे पहली बात, काफ़ी सारे लोगों का सवाल होता है कि वीज़ा के लिए फ़ीस कितना होता है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे करंट वीज़ा फ़ीस क्या है अवेलेबल, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे हर कंट्री के लिए दिया हुआ है, कंट्री नेम, करेंसी कौन सा है, सिंगल और री एंट्री है, मल्टीपल है। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल एफ प्रेस करके इंडिया यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ जाएगा कि वीज़ा के लिए कोई भी फीस नहीं लगता है। official website में ये मैं नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको चेक करने को मिल जाएगा कितना फीस है। इन फीचर जाके आगे जाके अगर फीस होता है तो यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। तो इसे मैं क्लोज करता हूँ और यहाँ पे मैं टिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को टिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करें, फिर इस तरह से आ जाएगा कि आपको एक ईमेल एड्रेस डालना है, कंफर्म ईमेल एड्रेस डालना है और यहाँ पे जो भी कैप्चा शो होगा वो डाल देना है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दे। तो यहाँ पे आप लोगों को ये वाला फॉर्म फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे जो ये तस्वीर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे पहले व्हाइट बैकग्राउंड पे और यहाँ पे जो लिखा हुआ है 45 इंटू थर्टी फाइव एम एम या फिर आप 4.5 टू 3.5 सेंटीमीटर पे भी आप कर सकते हैं। तो दोनों सेम ही है। आप रेजोल्यूशन यहाँ पे सेम एज इट इज रखें और ये जो साइज है उसे भी आप ध्यान में रखें। तो आप अपना करंट लोकेशन चुन ले। तो जाहिर सी बात है आप इंडिया से करेंगे तो इंडिया चुने, अगर आप दूसरे कंट्री से कर रहे हैं तो दूसरे कंट्री भी चुन सकते हैं। तो आपको एक तस्वीर अपलोड करना होगा जो यहाँ पे रेजोल्यूशन है, एज इट इज रेजोल्यूशन सही होना चाहिए और व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करूंगा तो इस तरह से ये नजर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर सेम एज इट इज नहीं होगा तो कुछ भी एरर आएगा तो यहाँ पे शो नहीं करेगा। इस तरह से अगर शो हो रहा होगा तभी आप लोगों को आगे प्रोसेस करना है। तो यहाँ पे आपका First name as passport में जो होगा, Last name और सर नेम यहाँ पे आपका passport में जो होगा। यहाँ पे First name आपका वीजा वही डाल दे जो passport का होगा और Last name और सर नेम वही आपका जो passport में होगा। यहाँ पे आप लोगों को अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। यहाँ पे आप लोगों को अपना Contact Number डालना है, एड्रेस इन Bangladesh और कॉन्टैक्ट इन Bangladesh, और यहाँ पे Date of Birth, आपका Date of Birth, और यहाँ पे आप लोगों को आपका जेंडर डाल देना है क्या है। बर्थ ऑफ प्लेस आपका जो भी सिटी का नाम होगा, बर्थ जहाँ पे हुआ है वो यहाँ पर डालना है। बर्थ ऑफ कंट्री, जाहिर सी बात है अगर आप इंडिया से होंगे तो इंडिया पे ही आपका बर्थ होगा, और ये नीचे दोनों फिल ऑटोमेटिक हो गया होगा। और यहाँ पे आप लोगों का आपका ऑक्यूपेशन है, यानी कि आप क्या करते हैं वो वाला यहाँ पे आप डाल दें। यहाँ पे मैं इसको चुन लेता हूँ प्राइवेट सर्विस को, और यहाँ पे मैरिटल स्टेटस, क्या आप मैरिड या सिंगल है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे आप डाल सकते हैं।
और यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन, अगर आपका यहाँ पे कोई इस तरह से ऑर्गेनाइजेशन है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। और यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों का सवाल हो सकता है जो लोग नए जाएंगे कि यहाँ पे तो एड्रेस इन Bangladesh, यहाँ पे एड्रेस इन Contact Number वगैरह मांग रहा है, तो यहाँ पे आप लोगों को किस तरह से मिलेगा। तो सबसे पहली बात, अगर आपका कोई रिश्तेदार है तो वहाँ से आपको मिल जाएगा, या फिर आपका जो भी होटल बुकिंग होगा, होटल आपको पहले ही बुक करना होगा। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे आप कोई भी इस तरह से लिख के आपका कोई भी एक यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे फॉर एग्जांपल आज अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो कम से कम आप 20 से 30 दिन बाद वाला होटल बुक करें, क्योंकि वीज़ा का जो प्रोसेस है उसके लिए तो आपको थोड़ा बहुत समय देना ही होगा। तो कोई भी फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये वाला ले लेता हूँ डेट, और यहाँ से मैं ये वाला ले लेता हूँ, तो मैं वन लेके यहाँ पे सर्च करता हूँ, तो यहाँ पे मुझे इस तरह से कुछ होटल्स मिल जाएंगे। यहाँ से मैं ये वाला यहाँ से यहाँ तक चुन लेता हूँ और यहाँ पे इसे सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ जाएगा ये वाला जो चार्जेस है ये वाला नज़र आ जाएगा। यहाँ पे आप चार्जेस भी देख सकते हैं। तो आपको जहाँ पे कम नज़र आ जाएगा आपके हिसाब से, यहाँ पे मैं अगर दो दिन के लिए ही पकड़ूँ तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पे आप व्यू डिटेल्स पे क्लिक करके उन लोगों का जो भी इंफॉर्मेशन होगा आप लोगों को एड्रेस वगैरह मिल जाएगा। यहाँ पे ये वाला यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये वाला डिटेल्स, ये वाला मैं क्लोज कर देता हूँ। ये वाला इस तरह से फिल करके आपको सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर इस तरह से आ जाएगा कि टाइप ऑफ वीज़ा एनरोल। तो यहाँ पे आप लोगों को आपके हिसाब से वीज़ा चुन लेना है। तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ एक नया फ्रेश वीज़ा किस तरह से अप्लाई करते हैं। तो ये मैं आप लोगों को न्यू वीज़ा एप्लीकेशन पे क्लिक करके आगे जाके आगे जो प्रोसेस होगा वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को यही चुन लेना है। तो यहाँ पे आप लोगों को सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे ये वाला चीज़ जो है उससे आप कहीं पे सेव करके रखें इन केस अगर, क्योंकि ये वेबसाइट काफ़ी स्लो है, कभी कभार ये दिक्कत देता ही है, तो इसे आपको रखना ही है। और ये जो आप करेंगे, अगर ये कंप्लीट ये जो ऑनलाइन प्रोसेस करेंगे सात दिन के अंदर आप ये कंप्लीट नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा, आपको फिर से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको ओके का पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोगों को आपका जो passport का डिटेल्स है वो डालना पड़ेगा, और यहाँ पे अगर आप पहले गए हुए हैं तो उसका डिटेल्स आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप नया अप्लाई कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप तो गए नहीं होंगे। अगर आप गए हुए हैं तो यहाँ पे यस डाल के यहाँ पे आपको फिल करना होगा ये। और यहाँ पे यस बट आपको मालूम नहीं है इन्फॉर्मेशन तो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, बट नए के लिए ये नो ही होगा, यहाँ पे कुछ डालने का जरूरत नहीं है। तो सबसे पहला यहाँ पे आप लोगों को अपना passport नंबर डालना होगा और यहाँ से आपको ऑर्डिनरी चुनना होगा, क्योंकि जो नॉर्मल लोग हैं उनको ऑर्डिनरी ही passport मिलता है। तो ये वाला चुन ले। यहाँ पे आप लोग को passport इशू जो आपको passport में मिल जाएगा, डेट ऑफ इशू भी मिल जाएगा, एक्सपायरी डेट भी वो मिल जाएगा, आपके passport में ही होगा, वो देख के आपको यहाँ पर डाल देना है।
फिर यहाँ पे आप लोगों को सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोगों को पेमेंट इन्फॉर्मेशन आ रहा है, जिस तरह से मैंने पहले ही बोला हुआ है, आप लोगों का कोई भी इस तरह से फीस नहीं लगेगा आप अगर इंडिया से जा रहे हैं Bangladesh, तो इसके लिए कोई भी फीस चार्जेस नहीं लगता है। तो यहाँ पे आप लोगों को बस ये सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोगों को न्यू वीज़ा इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे आप लोगों को ये वाला चुनना है कि किस तरह का वीज़ा आपको चाहिए। तो अलग-अलग तरीके का वीज़ा होता है, बट मोस्ट ऑफ जो लोग हैं वो घूमने के लिए जाते हैं, उसके लिए टूरिस्ट वीज़ा होता है। तो यहाँ पे आप लोगों को टूरिस्ट वीज़ा चेक कर लेना है। और यहाँ पे आप लोगों को ड्यूरेशन कितना चाहिए होगा, यहाँ पे आप लोगों को डेज मंथ ईयर के लिए आप चुन सकते हैं। तो जाहिर सी बात है अगर आप वन मंथ चुनेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को वन मंथ देना होगा, और अगर आप थर्टीन डेज के लिए चाहते हैं तो थर्टीन डेज यहाँ पर डाल देना होगा। तो वो डिपेंड करेगा पर्सन टू पर्सन। तो यहाँ पे मैं वन मंथ ही लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को एक एजम्पशन के रूप में कौन से दिन आप जा सकते हैं, डेट यहाँ पे आप लोगों को चुन लेना है, जिस भी डेट आप जाएंगे। जिस तरह से मैंने बोला हुआ है आपको कम से कम बीस से पच्चीस दिन के बाद वाला ही डेट जो भी है आपको जब जाना ही है, मतलब किस दिन जाएंगे, यहाँ पे एक अनुमान डेट डालना होगा। तो जो भी डेट होगा उससे आप एक मंथ बाद का जो भी होगा, एक मंथ तीस दिन या बीस दिन के बाद ही आप डालें। तो यहाँ पे आप सिंगल मल्टीपल और री एंटर करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से डाल दें। मैं सिंगल को लेकर चलता हूँ, एक पर्सन यहाँ से एंटर कर सकता है। तो यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोगों को ये एफ एम जो है उसे चुन लेना है और यहाँ से आप लोगों को आपका नज़दीक का जिस तरह से होगा, यहाँ पे मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कलकत्ता है, यहाँ पे आप अगरतला देख सकते हैं, यहाँ पे आप गुवाहाटी देख सकते हैं। इस तरह से जो भी आपके नज़दीक का होगा वो वाला यहाँ पे चुन लेना है। उसके बाद नेक्स्ट एंड सेव पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप लोगों को डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट के लिए बोलेगा। तो सबसे पहली बार डॉक्यूमेंट अपना Aadhaar card, voter I card, PAN card. अगर आप अडल्ट है, अडल्ट नहीं है कोई माइनर है तो उसके लिए आधार कार्ड और passport लगेगा। तो यहाँ पे देखो तस्वीर दो आपको लगेगा ही। तस्वीर जैसे आपने वाइट बैकग्राउंड पे यहाँ पे अपलोड किया हुआ है उस तरह से आपको वहाँ पे भी सेम रेजोल्यूशन जो मैंने रेजोल्यूशन बताया हुआ है, कोई भी आधार बैकग्राउंड वाला तस्वीर ले जाएंगे वहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और वहाँ पे जाके आपको अभी के नॉर्मल सिनेरियो की आपके आसपास भी मैं बताऊँ तो पाँच से दस रुपये एक तस्वीर होता है, वहाँ पे तीन सौ से पाँच सौ रुपया ले जाएंगे। तो काफ़ी आपको सोच समझ के ये वाला चीज़ देखो, एक वीडियो आप अगर देख रहे हैं तो पूरा देखें तभी आपको सब कुछ डिटेल्स मालूम चल जाएगा। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं last copy, passport copy, last visa अगर आपका उस तरह से है ये वाला चुन लेना है। और पेमेंट का तो ज़रूरत नहीं है तो पेमेंट स्लिप का ज़रूरत है नहीं यहाँ पे। और यहाँ पे आप ये वाला चुन ले और यहाँ पे आपको आधार कार्ड।
यहाँ पे आप इस तरह से लिख सकते हैं या फिर एक भी आप लिख सकते हैं, इस तरह से मल्टीपल देने का भी ज़रूरत नहीं है, जो आपके पास होगा उसी को आप लेके चल सकते हैं। तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इस तरह से आप लोगों को एक फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को जस्ट टिक करना है। आप प्रीव्यू भी देख सकते हैं, अगर आपका कुछ मिस्टेक है तो आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। बट मैं सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। तो ये वाला आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला चीज़ आप लोगों को कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोगों को ये जो वीज़ा एप्लीकेशन है या डाउनलोड प्रिंट, यहाँ पे आप क्लिक करके आपका जो फॉर्म है उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से फॉर्म होगा तो आप लोगों को ये वाला प्रिंट करा लेना है किसी भी कंप्यूटर शॉप से। फिर यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, जिस तरह से मैंने बताया हुआ है कि कोई भी चार्जेस नहीं लगता है, यानी कि वीज़ा फीस कुछ भी नहीं है। बट यहाँ पे आप लोगों को कुछ सर्विस चार्जेस लग सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर नॉर्मल सर्विस चार्ज की बात करूँ तो आठ सौ पच्चीस रुपये, यानी कि जो ऑफिस में आप लोगों को लगेंगे। साथ ही साथ काफ़ी सारे लोगों का जहाँ पे भी सिलेक्ट किए हुए हैं उसका घर काफ़ी दूर है। फॉर एग्जाम्पल मैं कलकत्ता की बात करूँ, कोलकाता ऑफिस है, गुवाहाटी ऑफिस है, अगरतला ऑफिस है, तो वहाँ से फॉर एग्जाम्पल कोई अगर दूर से कर रहा है, मान लो 300, 500 या 1000 किलोमीटर दूर से भी अगर उस ऑफिस में आए हुए हैं, फिर से वीज़ा लेने के लिए उस ऑफिस में जाने के लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो सकता है। उसके लिए जो कुरियर चार्ज है हो सकता है आपसे वो चार सौ रुपये के आसपास ले। आप उनसे बता देना जब आप फॉर्म सबमिट करेंगे कि मैं दूर से आया हुआ हूँ तो मुझे कुरियर से सेंड कर देना, तो वहाँ से आपको चार्जेस ले लिया जाएगा चार सौ। आठ सौ पच्चीस और चार सौ रुपया आपका टोटल। साथ ही साथ आप लोगों को डबल वैक्सीनेशन का जो सर्टिफिकेट है वो आपको ले जाना ही होगा। सब कुछ ही मैंने बताने का कोशिश किया हुआ है। तो यहाँ पे जिस प्रोसेस से मैंने बताया हुआ है उसे अप्लाई करें और डॉक्यूमेंट लेके जो भी आपने ऑफिस चुना हुआ है वहाँ पे एक बार आपको विजिट करके उसे वेरिफिकेशन कराना होगा। उसके बाद जिस तरह से मैंने बताया हुआ है, आप अगर कुरियर के थ्रू अपना वीज़ा मंगाना चाहते हो मंगा सकते हैं, आप ऑफिस से भी जाके ले सकते हैं, तो वो आपके ऊपर डिपेंड होगा।